ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी ये तो तौफे में दी गई गेंद थी और बले बास बिलकुल भी नहीं चुके चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी शॉट गेंद बास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन इस शॉट को पड़ा भी है और जड़ा भी है बड़ी आस्ट्रू बहुत लै में नजर आ रहे हैं बले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंद बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बहुत ही सरल शॉट था ये बले बास का गेंद की रफ्तार का पूरा उप्योग करते हुए गेंद को पहुचा दिया है बाउंडरी लाइन के उस पार और दूसरे शोर पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है बले बास अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रण ये चुनिंदा शोट्स बहुत ही बैतरीन खेलते हैं शेत रक्षन में तब दीली ये एक ऐसे बल्ले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारेंगे बना शोट लगाया उमच्चा भी था लंबा भी था बल्ले का बीचो बीच से था दर्शक यहां बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहुत उत्साहित यहां बिलकुल अच्छा संपर्क मिलेगा च्छे बल्ले बास को बल्ला आग उगलता हुआ विस फोटक बल्ले बासी गेंद बास को संकेत देते हुए जहां चाहूंगा वहीं मारूंगा पहतरीन बल्ले बासी बल्ले बास दौरा बहुती बड़िया शॉट बहुती बड़ा शिक्स जाने जाते हैं यह बल्ले बास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है बहुत उम्दा यह तो रिपले में और भी बहतर लग रहा है बहुती बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे बहुती बड़िया फिल्डिंग का प्रदर्शन फिल्डर है कवर पर बहुती नजाकत से उठा दिया है वहां चे रंड बहुती बड़िया साजेदारी गेंदबाजों को विकेट लेना ही होगा अगर इस मैच में बरकरार रहना चाहते हैं सुनेहरे फॉर्म में हैं यह आजकल आपने अगर एक गलती कर दी तो यह उसका पूरा फाइदा उठाएंगे इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुती सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां बिल्कुल चक्मा खा गये हैं वहां रड़ेग बढ़ानी की कोशिश में गेंद की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां ओहो हो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉट और यह सीधा बाउंडरी के पार क्या इनके तरकश में से एक और चौका निकल सकता है चलिए देखते हैं पूरी तरह मिस्स किया वहां काफी हताज होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में धीगेंद उठा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और यह चेरन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है क्या चाबुक शॉट लगाया है ऐसी शॉट की अवास सुनते ही मन मंतर मुख दो जाता है कि ऊपर से मारने का मन बना लिया था और सक्षम हुए करने में इनको बैटिंग करते देखना दर्श ये निये है बल्लेवाज ने इस गेंद को पड़ा भी और जड़ा भी लगाया चक्का गेंद की लेंग्ट का अनुमान तो उओ इन्होंने बहुत ही जल्दी लगा लिया था बहुत ही खुपसूरत शॉट दूसरे छोर से तेज गती के गेंद बस को लाया गया है गेंद को भेजा है हवाई यातर पे कोई टेंशन नहीं की कहा गिरेगी फील्दिंग में परिवर्तन अब पता नहीं भाया ये गेंद कहा जाएगी बल्ले बास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंद बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन बहुत जादा रन दे चुके हैं इस ओवर में यह एक अच्छे कप्तान की निशानी है कि वो अपनी गेनबाज को कॉन्फिडेंस दे रहे हैं बहतर गेनबाजी के लिए यह एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे पहती बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं यह पारी इनका ज़रूर मनोबल उपर करेगी बल्ले से निकलते ही अपनी किसमत लिखवा गई थी यह गेन तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानो हर बॉल पे चक्का मार देंगे यहां बिलकुल अच्छा संपर्क मिलेगा अच्छे जबरदस्ट बल्ले बाजी का परदर्शन इन दोनों खिलाडियां द्वारा अपनी टीम को एक सुद्रिड स्थिती में लाते हुए पहतरीन बल्ले बाजी बल्ले बाज द्वारा बहुती बड़िया शॉट बहुती बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है ये तो तौफे में दी गई गेन थी और बल्ले बाज बिलकुल भी नहीं चुके बॉलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ ये बहुती कठिन फील्ड है गेन बाजी करने के लिए गेन बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी बहुती बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहाँ लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे क्या इनके तरकश में से एक और चौक का निकल सकता है चलिए देखते हैं उटा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और यह चेरन कप्तान यहां अपने गेनबास को यह समझाते हुए कि अगर सोच गेरी हो जाए तो फैसले अकसर कमजोर हो जाते हैं बहुत लै में नजर आ रहे हैं खतरना केन और सीधा बल्ले बाज के शरीप पे लगी ओ बहुत ही बेदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है चुरा लिया है एक बड़िया रनिंग बिट्वीन डविकेट्स जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में और यह स्टंप बाहर निकलने की कोशिश थी हैं बल्ले बास की और बहुती अच्छी स्टंपिंग बहुती निराश लग रहे हैं और यह स्टंप बाहर निकलने की कोशिश थी हैं बल्ले बास की और बहुती अच्छी स्टंपिंग गेन बास ने डीप एक्स्ट्रा कवर पर भी एक फील्डर लगाया है उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई संदेह नहीं था कि यह छे रन है फील्डिंग में परिवर्तन एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी और यह शॉट बस एक रन ही निकाल पाए बल्लेबाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बहुत ही अच्छी ठाल मेल तोनों बल्लेबाजों के बीच में बड़ी आरानी मिट्वी दरकेट्स पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई किये है फ्वास बोलर्स की इन्होंने नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए ये स्पिनर्स के सामने विक्राल रुपधारन कर लेते हैं हेलारान तेजी से लेते हुए बहुत ही बड़िया फील्डिंग ऐसी फील्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा झाल है जाकत्त झाल झाल